नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने बताया था प्रीवियस वीडियो में कि अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि हम micrometer और verniercaliper का Least Count कैसे फाइंड करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग वही देखेंगे, इन दोनों का Least Count फाइंड करेंगे। तो आपको वीडियो अंत तक देखना है जिससे आपको micrometer और verniercaliper का Least Count फाइंड करने आ जाए। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं micrometer की। ये आप देख सकते हैं आपके सामने एक मैनुअल micrometer का यहाँ पे फोटो लगा हुआ है। तो इसके पार्ट के बारे में हम कुछ जान लेते हैं। नीचे सबसे पीछे आपको दिखेगा रैचेट, ठीक है। उसके बाद से आपको थंबल दिखेगा जिसको सर्कुलर स्केल भी बोलते हैं। सर्कुलर स्केल जो होता है इसके एक रोटेशन को हम बोलते हैं पिच ऑफ micrometer, और वो कितना होता है? वो होता है पॉइंट फाइव, यानी पॉइंट फाइव एम एम, ठीक। ये आपको स्लीव स्केल देखने को मिलेगा, और जो बीच में लाइनिंग आपको देखने को मिलती है स्ट्रेट लाइनिंग, उसको हम बोलते हैं इंडेक्स लाइन। वहीं आपको यहाँ पे लॉक नट यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको दोनों तरह स्पिंडल देखने को मिलेंगे, इधर एनविल फेस है, इधर स्पिंडल है। अब बीच में हम जो कोई पार्ट जिसको हमको मेजर करना रहता है उसको हम यहाँ पे लगाते हैं, ठीक। नीचे आपको फ्रेम देखने को मिलेगा, और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे micrometer होते हैं उनकी कई रेंज होते हैं, जैसे जीरो, जीरो से पच्चीस एम एम, उसके बाद पच्चीस से पचहत्तर एम एम। जैसा कि हम लोग जानते हैं जो वर्नियर होता है उसका रेंज ज़्यादा होता है, डेढ़ सौ एम एम, दो सौ एम एम, उससे भी ज़्यादा का होता है। लेकिन micrometer के केस में ऐसा नहीं होता है, या तो आपको जीरो से पच्चीस एम एम का मिलेगा, या फिर आपको पच्चीस से पचहत्तर या फिर उससे ज़्यादा का मिलेगा। तो ये जीरो से पच्चीस एम एम का है रेंज इसका, और इसका जो है Least Count है zero point zero one M M, जो कि अभी हम निकालेंगे, ठीक। तो ये तो हमने इंट्रोडक्शन देख लिया इसके बारे में। अब हम जान लेते हैं कि इसका हम जो है कैसे हम फाइंड करेंगे Least Count। इसका Least Count का फार्मूला होता है Least Count बराबर pitch of micrometer divided by total number of circular scale division, ठीक है। यहाँ पे जैसा कि मैंने पिच बताया आपको कि सर्कुलर स्केल जो होता है उसके एक रोटेशन को हम पिच बोलते हैं, जो कि होता है पॉइंट फाइव एम एम। और नीचे आपका बोल रहा है total number of circular scale division. तो जो सर्कुलर स्केल डिवीजन होता है इसमें टोटल नंबर कितने होते हैं, जीरो से आप जब, जब काउंट करेंगे तो इसमें जो स्केल होते हैं वो पचास डिवीजन होता है इसमें, ठीक है। जैसे आपका जीरो से शुरू होता है और यहाँ पे फोर्टी फाइव है, forty six, forty seven, forty eight, forty nine और फिफ्टी तक होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा Least Count बराबर पिच आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव और यहाँ पे total number of circular scale division आपका हो जाएगा फिफ्टी, तो ये आपका आ जाएगा zero point zero one M M. तो ये आपका Least Count आ गया। आई होप आपको समझ में आया होगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया जो सर्कुलर स्केल होता है इसका एक रोटेशन पिच कहलाता है। तो ये आपको ऊपर वाली जो लाइनिंग दिख रही है, जो स्लीव स्केल है उस पर जीरो फाइव टेन फिफ्टीन, तो उनके बीच का जो गैप होता है वो एक एम एम होता है, और जो नीचे वाली लाइनिंग है उनके बीच का जो गैप होता है पॉइंट फाइव होता है, उसी को हम पिच बोलते हैं micrometer का। तो ये आपको याद रखना है, ठीक। ये तो हो गई आपकी micrometer की बात। ये आप देख सकते हैं ये जो है ओरिजिनल micrometer है। अब हम बात कर लेते हैं verniercaliper का हम कैसे Least Count निकालेंगे।
तो इसके बारे में भी हम थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। ये आपको जीरो से फिफ्टीन जो दिख रहा है ये आपका होता है मेन स्केल, ठीक है। और जो नीचे वाली स्केल है इसको हम बोलते हैं वर्नियर स्केल, तो ये आपको याद रखना है। इधर आपका डेप्थ मेजरिंग करने के लिए ब्लेड होता है, ठीक है। इधर इंटरनल जॉ होते हैं जब आपको आईडी वगैरह मेजर करना होता है। यहाँ इससे आप जो है एक्सटर्नल जॉ है, या इससे आप जो है ओडी वगैरह थिकनेस वगैरह आप मेजर कर सकते हैं। और ये जो है लॉकिंग स्क्रू है, ये जो है इसके कुछ पार्ट हैं। ऊपर आपका जो भी डायमेंशन आएगा इंच में आएगा, नीचे आपका जो भी आएगा वो जो आपका एम एम में आएगा, तो ये आपको याद रखना है। जो मैनुअल वर्नियर होता है उसका जो Least Count होता है वो होता है zero point zero two M M, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं कि इसका Least Count हम कैसे निकालते कैसे हैं। तो इसके Least Count का फॉर्मूला होता है Least Count बराबर smallest digit on main scale divided by total number in vernier scale. तो मेन स्केल पे आपका स्मॉलेस्ट डिजिट क्या है, तो वन एम एम हो जाएगा। और उसके बाद से आपका क्या रहा है total number in vernier scale नीचे, तो total number in vernier scale आपका क्या क्या है, तो ये आप देखेंगे zero one two three four five six seven eight nine, nine के बाद से आपका टेन आता है, यानी जीरो आ गया, तो टेन तक है, टेन है। और एक में आपके कितने जो है यहाँ पे स्केल हैं, फाइव हैं, तो टेन इंटू फाइव करेंगे तो कितना हो जाएगा फिफ्टी। तो इसमें कितने स्केल हैं फिफ्टी, तो divided by fifty, one divided by fifty आप करेंगे तो आ जाएगा आपका zero point zero two M M. तो ये आपका हो गया वर्नियर स्केल का Least Count. आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए हमने देखा कि इसका Least Count हमने फाइंड किया। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि हम जो है वर्नियर स्केल और micrometer को कैसे रीड कर सकते हैं। उस वीडियो में मैं आपको एकदम सिंपल में समझाऊंगा कि आप कैसे कोई सा भी जो micrometer या वर्नियर है मैनुअल वाला उसको आप कैसे रीड कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए thanks for watching, stay learning, peace out.